तो स्वागत है आपका हिस्ट्री के इस नए वीडियो में। जो ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे इटली का एकीकरण। जो ये इटली था, ठीक है, इसका एकीकरण कैसे हुआ। सबसे पहले हम ये जानें कि आखिरकार जो इटली है वो एक कैसे हुआ और एकीकरण का मतलब क्या होता है, ठीक है। जैसे कि किस कोई चीज़ अलग अलग है आ उसको एक एक करके ला करके और एक जगह कर दे, बस एक करने की क्रिया को एकीकरण करते हैं, कहते हैं। कैसे कोई चीज़ अलग अलग टूटा हुआ है और उसको बस एक कर दीजिए, बस एकीकरण हो गया। इसका मतलब है कि लग रहा है कि इटली अलग अलग क्षेत्रों पार्टों में टूटा हुआ था, अलग अलग राज्यों में टूटा हुआ था और इसको एक कर दिया गया और एक करके इसका एकीकरण कर दिया गया, ठीक है। तो बताइए कि कोई देश या फिर कोई राज्य अगर अलग अलग है उसको एक करना इतना आसान काम नहीं है। अलग अलग राज्य पर अलग अलग राजाओं का अधिकार होता है। अब उन लोगों को समझाना, उन लोगों को समझा करके एक करके और एक राष्ट्र बनाना बहुत ही मुश्किल काम है। इटली बहुत ही अलग अलग क्षेत्रों में, मतलब राज्यों में टूटा हुआ था और इसको एक करना बड़ा मुश्किल था और मुश्किल तब और बढ़ गया। अब इस लेसन में यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, इसमें सबसे बड़ा कोई विलेन का रोल अदा कर रहा है तो वो है आपका ऑस्ट्रिया का जो चांसलर था मेटरनिक। वो हर जगह के मैटर में पड़ पड़ता है, जहाँ जहाँ राष्ट्रवाद उत्पन्न हुआ है वहाँ वहाँ वो जाकर के वहाँ दबा है। ये हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं। और आखिरकार इटली को भी जब कुछ लोगों ने मिल करके एक करने की कोशिश की तो वहाँ भी सबसे बड़ा विरोधी और बाधक हुआ तो मेटरनिक ही हुआ था, क्योंकि उसको तकलीफ था कि लोग लोगों की बात न रहे, हर जगह निरंकुश राजतंत्र रहे। हर यहाँ पे देखिए, यहाँ इटली के एकीकरण हम पढ़ रहे हैं, यहाँ शुरू करते हैं एकीकरण के पूर्व इटली। सबसे पहले जब इटली एक नहीं हुआ था उससे पहले था कैसे, कितने पार्टों में टूटा हुआ था। ऐसे कहा जाता है कि तीन भागों में टूटा हुआ था, उत्तरी इटली, दक्षिणी इटली और मध्य इटली। उत्तरी में अलग राज्य था, दक्षिण में कुछ अलग राज राज कर रहे थे और बीच वाला तो पोप का अधिकार था। आपको बताए थे पोप मतलब पादरी लोग होते हैं, ठीक है, फादर लोग। तो यहाँ देखिए, यहाँ हम लिखे हैं इटली के एकीकरण के पूर्व, यानी कि इटली जब एक नहीं हुआ था तो इसके पहले कैसा इटली था, कि अलग अलग कैसे टूटा हुआ था। तो देखो लंबार्डी और वेनेशिया था वो ऑस्ट्रिया बताए थे मेटरनिक, ठीक है, वो ऑस्ट्रिया के कब्जे में था। सबसे ऊपरी पार्ट जो था, ठीक है, लंबार्डी और वेनेशिया ऑस्ट्रिया के कब्जे में था, ठीक है। टस्कनी, वर्मा और मोडेना ये दोनों सूर्यवंश के अधिकार में था, यानी कि सूर्यवंश के जो राजकुमार थे उन लोगों के अधिकार में था। और ये जो सूर्यवंश के राजकुमार थे ना, ये मतलब कि ऑस्ट्रिया का जो मेटरनिक था उसी की तरह थिंकिंग रखते थे और अपना राज्य मेटरनिक की तरह ही चलाते थे, ये सूर्यवंश के जो राजकुमार थे। और जो दोनों सिसिलियों का राज्य था जो नीचे था, मतलब सिसिली नेपल्स जो था, ठीक है, वो यहाँ पर लिख देख सकते हैं कि बुरवेन वंश का वहाँ पे राज था। अब यहाँ देखिए सर्डिनिया और पिडमाउंट, यही एक ऐसा राज्य था, यही एक ऐसा क्षेत्र था जिसमें इटली के जो शुरू से ही राज करते आ रहे वंश, यहाँ देख सकते हैं इटली के राजशाही घराने के लोग, जहाँ पे राजा घराने के लोग ही इटली के जो थे वो सर्डिनिया और पिडमाउंट, मात्र इन्हीं दोनों राज्यों पर इनका अधिकार था, बाकी सब कोई ना कोई कब्जा कर लिया था। आप देख सकते हैं ऑस्ट्रिया इसमें था, सूर्य वंश के यहाँ पर अधिकार था, बुरबेन वंश था ही, बस एक सर्डिनिया और पिडमाउंट ही था, ठीक है, जिस पर इटली का राजशाही था, मतलब इटली का जो पहले से ही राजा थे उन्हीं लोगों के राजवंश का अधिकार था। और यही लोग आखिरकार लास्ट में जाकर के फिर जब इटली पूरा का पूरा एक होगा, जो अलग अलग पार्टों में टूटा हुआ है एक होगा, तो यही लोग फिर राज करेंगे। देखते हैं कैसे। यहाँ बताया कि रोम पोप का शासन था और रोम जो बीच वाला क्षेत्र आएगा उसमें, ठीक है, उस पर पोप का शासन था, यानी कि पादरी लोगों का शासन था। अब देखते हैं इसमें बाधाएं। जब इटली एक होना चाहता था वहाँ के लोग भी, अब एक चीज़ आप थोड़ा सा नो, थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा कि इटली एक क्यों होना चाहता था, ठीक है, और किसके वजह से लोगों के अंदर ये भावना आई, ठीक है, कि हम एक हो जाएं। याद कीजिए नेपोलियन बोनापार्ट सबसे पहले वो राष्ट्रवाद उत्पन्न किया था और हर जगह हर क्षेत्र में उसी के वजह से क्रांति होती थी। और जब फ्रांस में क्रांति हुई थी, फ्रांस में राष्ट्रवाद उत्पन्न हुआ था, उसको देख करके पूरा का पूरा जितने भी यूरोप में देश हैं वहाँ पे भी क्रांति होना शुरू हो गया था। बताए थे कि एक बार मेटरनिक ये बोला था कि जब फ्रांस सीखता है तो बाकी सब देशों को, राज्यों को, ठीक है, सर्दी जुकाम हो जाता है, ऐसा शब्द बोला था, ठीक है। तो जब फ्रांस में नेपोलियन के द्वारा जब राष्ट्रवाद पूरा का पूरा फैलाया जा रहा था, इसका प्रभाव इटली पर भी पड़ा था, यानी कि सत्रह सौ जो नवासी वाला क्रांति था, ठीक है, इसका प्रभाव इटली के एकीकरण पर भी पड़ा और इटली भी एक होना चाहता था, लेकिन बाधाएं थी। सबसे पहला बाधा ऑस्ट्रिया था। ऑस्ट्रिया याद रखिएगा सबसे पहला बाधा था, वो चाहता ही नहीं था कि इटली एक हो। और दूसरे यहाँ थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा कि अलग अलग जो राज्यों में टूटा हुआ था इटली, तो वहाँ के राजा लोग भी इसके विरोधी थे। अच्छा, कोई भी राजा यह क्यों चाहेगा आखिर कि मतलब उस इटली एक हो जाए? जब इटली एक हो जाएगा तो उसका राजा कोई एक ही होगा, तो और सब जितने भी राज्य के राजा हैं वो तो हट जाएंगे ना, इसीलिए कोई अपना राज्य गंवाना नहीं चाहता था, इसलिए एक नहीं होने देना चाह रहा था। यहाँ देखिए इटली के जो भी शासक थे, ठीक है, वहाँ नहीं चाहते थे कि वो एक हो जाए, क्योंकि वहाँ का राजा तो कोई एक बनेगा, ठीक है। इटली की भौगोलिक स्थिति, और इटली कुछ ऐसे टूटा हुआ था कि उसको एक करना बड़ा मुश्किल था। देख सकते हैं कि इटली का अलग अलग पार्ट अलग अलग ताकतवर देशों के हाथ में था, इसीलिए वह एक करना थोड़ा सा मुश्किल था, मुश्किल था लेकिन नामुमकिन नहीं था, ठीक है, इसको एक किया जा सकता था। और एक करने में कुछ क्रांतिकारी लोग थे, बहुत ही वीर बलवान हम लोग समझे, ठीक है, वो उसको एक करने में काफ़ी सहयोग किए और इटली एक भी हुआ। तो यहाँ पहला नाम आता है Mejini.
देखिए इटली के एकीकरण, इटली एकीकरण में सहायक प्रमुख व्यक्ति कौन कौन से थे, यानी कि इटली को एक करने में कौन कौन से लोग थे, समझिए तो यहाँ के लिए एक करने में कौन कौन से हीरो थे, ठीक है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो पहले थे मेजिनी, ठीक है, विक्टर इमैनुअल तो राजा था, बताएंगे यहीं का राजा था, आपका सार्डिनिया और पीडमाउंट का राजा बना था, ठीक है। और एक और सबसे मेन हीरो जिसको राजनीति का बादशाह कहा जाता है, यानी कि इटली को एक करने में अगर कहा जाए कि दिमाग किसका था तो वो था काउंट कावूर का था, ठीक है। ये थोड़ा सा हम लोग ध्यान देंगे, ठीक है, कि इटली का दिमाग किसे कहा जाता है, मतलब इटली के एकीकरण का दिमाग किसे कहा जाता है, तो काउंट कावूर को सबसे ज़्यादा दिमाग लगाया और इटली को एक करने में सबसे बड़ी भूमिका काउंट कावूर की ही थी। और इनके सहयोगी एक थे गैरीबाल्टी, ये भी बहुत ही बड़े क्रांतिकारी थे और ये कोई भी काम अपने तलवार से कर देते थे, यानी प्लानिंग कोई और करता था और उस प्लानिंग को मतलब सफलतापूर्वक मतलब अंजाम देने के लिए मेटरनिख जो थे, ठीक है, वो अपने तलवार से पूरा कर देते थे। अगर प्लानिंग किए कि आज इसको मार देना है, मतलब काउंट कावूर अगर प्लानिंग कर रहा है कि इस देश पर आक्रमण कर देना है, तो गैरीबाल्टी उस काम को बेझिझक जाके कर देता और वहाँ अधिकार कर लेता था। तो देखते हैं थोड़ा सा इन लोगों के बारे में। Mejini, Mejini Kaun tha? तो ये एक साहित्यिक गणतांत्रिक विचारों का समर्थक था, यानी गणतंत्र का समर्थक था और राजशाही के विरोधी था, मतलब राजा लोग राजतंत्र के विरोधी था। वो राजा को देखना नहीं चाहता, वो कहता था कि पूरा का पूरा गणतंत्र होना चाहिए, लोकतंत्र होना चाहिए, लोगों का शासन होना चाहिए, ठीक है। उसका जन्म बताए थे 1805 ईस्वी में जेनेवा प्रांत में, मतलब जेवन, जेनेवा में हुआ था, ठीक है। और जेनेवा में हुआ था और वो भी इटली को एक करने में बहुत ही बड़ा भूमिका निभाया। 1830 की जब क्रांति हुई थी उस समय उसको वहाँ से भगा दिया गया था, देश से निष्कासित कर दिया गया था, लेकिन फिर भी 1831 में जाते जाते उसने, मतलब एक साल के बाद ही उसने यंग इटली का, यंग इटली एक संस्था है, गुप्त संस्था समझिए, संगठन समझिए, ठीक है, इसका मतलब स्थापना कर दिया। आखिरकार यंग इटली में कैसे लोग रहते थे? तो सिर्फ क्रांतिकारी लोग ही रहते थे, इटली के लोग थे, ठीक है, किसान गरीब जो एक हो करके और चाहते थे यहाँ के लोग कि इटली भी एक हो जाए और एक होके एक एक वो राष्ट्र बने, ठीक है। तो इसमें भी बहुत बड़ी भूमिका मेजिनी की रही, लेकिन ये सफल नहीं हुए क्योंकि ये आदर्शवादी थे, ये अपने रूल के खिलाफ नहीं जा सकते थे, ठीक है। हर काम मतलब कि अपने आदर्श के अनुसार ये करते थे, जिसके वजह से ये सफल नहीं रहे, ठीक है। अब थोड़ा सा विक्टर इमैनुअल देख लें। देखिए सार्डिनिया पिडमाउंट के शासक सबसे पहले 1848 में ये राजा बने। कहाँ के राजा बने? सार्डिनिया और पिडमाउंट के राजा बने। और ये जो राजा थे ये थोड़ा सा अच्छे राजा थे, ये चाहते थे कि इटली एक हो जाए और ये इनका चाहना था, तो इसीलिए इन्होंने एक ऐसे प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर यानी पीएम को बनाया अपने राज्य में, प्रधानमंत्री को, जो बहुत ही मतलब राजनीति का बेताज बादशाह था वो, अगर हम यूं कहें तो राजनीति का हर गुण उसके पास था, कल बल छल, यानी हर तरीका से वो जीतने की क्षमता रखता था, जिसका नाम है काउंट कावूर। वो हर तरीका से चाहता था, अगर ज़रूरत पड़े तो किसी के पैर भी पकड़ना पड़े तो पकड़ के और अपने राज्य को आज़ाद करा सकता है, मतलब अगर ऐसी ज़रूरत पड़ जाए तो। उसके लिए आदर्श नाम की कोई चीज़ नहीं थी, उसका बस एक ही मकसद होता था कि किसी तरह जिस काम में हम लगे सफल हो जाए। अब वो हमको उसके लिए उसका पैर ही क्यों नहीं पकड़ना पड़े, काम निकलने के बाद से उस जो पैर पकड़े हैं उसका बदला ले लिया जाएगा। इस तरह से काउंट कावूर सोचते थे। तो यहाँ पे देखिए ये अपने पीएम यानी प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री काउंट कावूर को बनाए, जो कि बहुत ही बड़े एक राजनीतिज्ञ कहे, कहे जा सकते हैं, ठीक है, कूटनीतिज्ञ कह सकते हैं, ठीक है। और ये जो भी प्लान बनाते थे मतलब काउंट कावूर, उसको मतलब अंजाम देते थे गैरीबाल्टी। गैरीबाल्टी के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए, ठीक है। ये पेशे के एक नाविक थे और इनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना कैसे मतलब उत्पन्न हुआ, ठीक है। सबसे पहले गैरीबाल्टी मेजनी के फैन थे, मतलब चाहते थे मेजनी के बातों को नक्शों कदम पर चलने वाले थे। लेकिन एक लड़ाई में इनको वहाँ की सरकार ने मतलब फांसी की सज़ा सुना दी और वहाँ जब फांसी की सज़ा सुनाई तो वो जेल तोड़कर भाग गए। और वो फिर सोचे कि हमको अब मतलब मेजनी के बातों को फॉलो करके ऐसे काम चलने वाला नहीं था, इस तरह से तो आज़ादी मिलने वाली है नहीं और ना ही ज़िंदगी में कभी इटली एक होगा। हमको थोड़ा सा ऐसे व्यक्ति को मतलब अपना आदर्श और आइडियल मानना है, ऐसे व्यक्ति को फॉलो करना है जिसके बात मानने के बाद से कुछ दिखे कि हाँ इटली यहाँ एक होने की संभावना है। उसके बाद से ये मेजनी की बातों को छोड़ करके और ये काउंट कावूर को फॉलो करने लगे, काउंट कावूर के हर बातों को मानने लगे, ठीक है। गैरीबाल्टी ये नाम याद है, पेशे के एक नाविक थे, ये हर देश में घूमते थे और जाते थे, घूमते थे और वहाँ के कंडीशन को देखते थे, इसीलिए इनको बहुत सारा नॉलेज हो गया कि कहाँ पे मतलब कि कहाँ पे किसको एक होना चाहिए, कहाँ पे राष्ट्रवाद उत्पन्न हो रहा है, इसका ज्ञान हो गया था मतलब घूमते घूमते। जैसे ये नाविक थे, नाव से व्यापार के लिए लोग घूमते हैं, तो यहाँ पे अब देखते हैं आगे एकीकरण की प्रक्रिया क्या कह रही। अब देखिए इन लोगों के बारे में जान गए, अब ये लोग काम कौन कौन सा किए जिसकी वजह से एकीकरण हो पाया, और आखिरकार एकीकरण में बहुत सारी लड़ाइयों को झेलना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए कुछ देश है लड़ेगा, उसमें से कुछ हारेगा, फिर छटेगा, फिर वो दूसरे देश से लड़ेगा, ऐसे करते करते जो लास्ट में देश बच जाएगा, ठीक है, वही इटली का राजा बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं, यहाँ से फिल्म शुरू होता है, भाग तीन भाग में ये फिल्म डिस्क बोल सकते हैं, तीन डिस्क में ये खत्म हुआ है। तो देखिए एकीकरण की प्रक्रिया का प्रथम भाग क्या है, अठारह सौ चौवन क्रीमिया युद्ध, ठीक है। सबसे पहले अठारह सौ चौवन लिखा रहता है अठारह सौ तिरपन से चौवन, ठीक है, तो आप देख लीजिएगा अठारह सौ तिरपन से चौवन। अठारह सौ चौवन में क्रीमिया युद्ध हुआ, जिसमें भाग कौन कौन लिया, फ्रांस, तुर्की और इंग्लैंड, ठीक है। और ये तीनों मिल करके रूस से लड़ाई किया और यहाँ पे रूस की हार हुई, यानी क्रीमिया युद्ध में। यहाँ पे सहयोगी के रूप में देखिए काउंट कावूर गया। थोड़ा सा यहाँ देखिएगा, जो ये काउंट कावूर थे ये तो थे सार्डिनिया पीडमाउंट के प्रधानमंत्री, और उस समय सार्डिनिया पीडमाउंट के प्रधानमंत्री, सार्डिनिया पीडमाउंट का कोई वैल्यू नहीं था, ना वहाँ का राजा का कोई वैल्यू था, ठीक है, ना वहाँ के प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री का कोई वैल्यू था। क्यों? क्योंकि उससे भी बड़े बड़े देश थे जो अपने में ही समझ लेते थे, किसी भी बात को मीटिंग लेना होता है तो अपने में समझ लेते थे। और इन, इन मतलब कि यहाँ पे देख सकते हैं विक्टर इमैनुएल जो राजा थे इनको बुलाते भी नहीं थे। जो इटली में घटना हुई, खुद जो बड़े बड़े राज्य जो इटली पर अधिकार जमाए थे, ठीक है, वो खुद से समझ लेते थे। तो अब यहाँ दिमाग लगाए काउंट कावूर सोचा कि नहीं, हमको ज़बरदस्ती मीटिंग में शामिल होना है, जो भी सभा बुलाया जाएगी उसमें तो ज़बरदस्ती तो अटेंडम कोई नहीं जा सकता है। अगर कोई देश कहीं लड़ाई कर रहा है, कोई बड़ा देश दूसरे देश से लड़ाई कर रहा है, तो जाके खाली उसको हमको थोड़ा सा अगर सहयोग कर देंगे, कुछ नहीं करेगा तो थोड़ा सा नाम लेगा ना कि नहीं कोई राजा आया था और थोड़ा सा ही सहयोग किया लेकिन किया। यहाँ पे काउंट काउंट कावूर यही दिमाग लगाए, ठीक है। जब फ्रांस, तुर्की और इंग्लैंड जब ये रूस से लड़ाई कर रहे थे तो जाहिर सी बात है कि जहाँ तीन गो देश है और एक गो देश, तो तीन गो देश तो जीतेगा ही जीतेगा। और ये दिमाग लाया कि जब तीन गो देश जीतेगा तो मेरे को हारने का चांस नहीं है। काउंट कावूर ने अपना अठारह हज़ार सेना इसमें भेज दिया, नाम के लिए ही भेजा, ठीक है। अठारह हज़ार थोड़ी सी बहुत छोटा सेना हुआ और नाम के लिए भेजा, लेकिन नाम हो गया इसका कि हाँ कोई राजा मतलब कोई प्रधानमंत्री था, कहाँ का प्रधान, सार्डिनिया पीडमाउंट का, विक्टर इमैनुअल का प्रधानमंत्री था, जो कि अपना कुछ सेना भेजा है, मदद किया है। तो आखिरकार यहाँ क्या हुआ कि काउंट कावूर थोड़ा सा सहयोग कर दिया। ये बहुत ही मतलब राजनीति के बेताज बादशाह आपको बता ही दिए हैं। और जब यहाँ पे रूस की हार हो गई तो हार होने के बाद से फिर से एक सम्मेलन होता है, एक सभा बैठती है कि अब क्या किया जाए, रूस तो हार गया। और हारने वालों को बता ही थे कि जीतने वालों का बात मानना पड़ता है, ठीक है। टोटल जितना भी लड़ाई में खर्च लगेगा वो कौन देगा, रूस देगा। अब देखिए पेरिस शांति सम्मेलन, यहाँ फ्रांस में जो जगह है, फ्रांस की राजधानी पेरिस, यहाँ पे देख सकते हैं। पेरिस शांति सम्मेलन में सब लोगों की मीटिंग बुलाई गई और जब सब लोगों की मीटिंग यहाँ बुलाई गई तो वहाँ पे मतलब कि काउंट कावूर को भी बुलाया गया। तो ये अगर उतना इम्पोर्टेंस दे करके इसको नहीं बुलाया गया था, कोई ज़रूरी नहीं है आए नहीं है उससे मतलब नहीं था, लेकिन काउंट कावूर था बड़ा चालाक दिमाग का, ठीक है। वो गया वहाँ पे और जा करके वहाँ पे कोई इसको वैल्यू नहीं दे रहा था, ठीक है। तो वहाँ गया और मतलब शांति सम्मेलन में उन्होंने बात रखा कि इटली जो है ना, वहाँ के सारे लोग एक होना चाहते हैं, ठीक है। और ये बात सिर्फ लग गया, लोगों ने बस सुना कि हाँ ठीक है इटली एक होना चाहता है, इस बात को इग्नोर करके उसको बोला ठीक है आप बैठ जाइए, ठीक है। लेकिन इतना दिमाग में लोगों को थोड़ा थोड़ा हट गया कि कोई आदमी खड़ा हुआ था और बोला था कि इटली एक होना चाहता है, ठीक है। इससे पूरा का पूरा यूरोप में ये बात मतलब फैल गई और ये ऐसा बात बना दिया, ठीक है। ये इटली के एकीकरण की समस्या को पूरे यूरोप की एक समस्या बना दिया कि नहीं इटली को एक होना मतलब वो एक होना चाहता ही है, इतना दिमाग वाला था ये।
वहीं पे कहा जाता है कि जो क्रीमिया का युद्ध हुआ था, ठीक है, क्रीमिया के कीचड़ में इटली का निर्माण। जब क्रीमिया का युद्ध हुआ था तो वहाँ समझिए तो इटली के एक होने का नींव पड़ना शुरू हो गया। अब वहीं से एक स्टेप आगे बढ़ गया कि लग रहा है कि अब इटली एक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए गैरीबाल्डी के बारे में, अब यहाँ पे थोड़ा सा इनको ताकत मिली और यहाँ पे फ्रांस ने इनको वादा भी किया कि आपके हर एक लड़ाई में, आप जिस लड़ाई में भाग लेंगे उसमें हम सहयोगी के रूप में काम करेंगे, ठीक है। लाल कुर्ती सेना का गठन, बताइए गैरीबाल्डी ने लाल कुर्ती सेना का गठन कर दिया। इन्होंने, इनकी एक सेना थी लाल कुर्ती, मतलब लाल रंग के कपड़ा पहनता था लोग, ठीक है, उस सेना का गठन कर दिया। और ये प्लानिंग किए, काउंट कावूर बोले कि एक काम करो, ऊपर वाला मतलब हम तो देख लेंगे, ऊपर जो लड़ाई होगा हम फ्रांस से हेल्प ले लेंगे, तुम नीचे से देखिए, यहाँ समझ लीजिए, यहाँ था सिसली का दो राज्य, ठीक है, मान लीजिए पूरा का पूरा अगर इटली हो, अलग से मैप है इसका, ठीक है, यहाँ इटली, तुम एक काम करो, प्लानिंग किया कि गैरीबाल्डी से बोला कि तुम जाओ और ये नीचे के जो सिसली का राजा नेपल्स वगैरह, इस पर जा करके तुम कब्जा अपना कर लो, कब्जा जमा लो। इनके बात को माना और गैरीबाल्डी ने, ठीक है, ये गैरीबाल्डी एक ऐसे व्यक्ति था किसी व्यक्ति को भी मोटिवेट कर देता, यहाँ तक कि ये किसानों को मोटिवेट करके उनको सैनिक बना के और कहीं लड़ाई में उतार देता था। यहाँ पे हुआ क्या, ठीक है, कि सिसली के राज्यों पर अधिकार कर लिए किसानों को लेकर के गया और यहाँ किसानों के अंदर ऐसी जुनून, मतलब ऐसा जुनून जगह है कि वहाँ जा करके और यहाँ सिसली के दोनों राज्य नेपल्स जो थे, ठीक है, सिसली नेपल्स, इस पर जा करके और अधिकार जमा लिया। अब यहाँ रह गया, इधर का हो गया। उसके बाद से भाग तीन में देखते हैं हम लोग, भाग तीन ऑस्ट्रिया और प्रसा। यहाँ पे ऑस्ट्रिया बताए थे कि लंबार्डिया और वेनेशिया यहाँ पे है, लंबार्डी वेनेशिया इधर है और लंबार्डिया एल और बी लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ पे है। अब क्या किया कि यहाँ पे ऑस्ट्रिया के कब्जे में लंबार्डिया और वेनेशिया था और ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच युद्ध हुआ। प्रसा पहले का जर्मनी, ये थोड़ा सा नाम याद रखिएगा, ठीक है। sedeva Ka yudh हुआ जिसमें हुआ क्या कि ऑस्ट्रिया की हार हो गई। यहाँ पे देख सकते हैं, हाँ, यहाँ पे ऑस्ट्रिया की हार हुई और प्रसा यहाँ पे जीत गया। अब जब प्रसा जीता और प्रसा अपने गुस्से में काफ़ी मतलब क्या बोलते हैं कि धुत था, फिर वहाँ से जा करके और वो sedeva Ka yudh इसको कहते हैं, ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच जो युद्ध हुआ है उसे sedeva Ka yudh करते हैं। और वहाँ से जाने के बाद ये किया क्या, आ, फ्रांस से जाकर के 1870 में लड़ाई कर दी। याद रखिएगा ये लास्ट सीन है भाग तीन, ठीक है। पहली लड़ाई जो सेडेवा का हुआ, ठीक है, ऑस्ट्रिया और प्रसा में हुआ, जिसमें प्रसा की जीत हुई, ऑस्ट्रिया का हार हुआ। जब ऑस्ट्रिया का हार हुआ तो ये पूरा का पूरा ऑस्ट्रिया का जो क्षेत्र था, ठीक है, इस पर किसका राज हो गया। यहाँ पे जब ये लड़ाई हुआ तो वेनेशिया और लंबार्डिया ऑस्ट्रिया के हाथों से निकल गया। उसके बाद से हुआ क्या कि जब फ्रांस और प्रसा के बीच लड़ाई हुई तो फ्रांस, याद रखिएगा एक चीज़, फ्रांस जो था ना, यहाँ के जितने भी सैनिक थे, ठीक है, यहाँ बीच में पोप लोगों का राज था। पोप यानी पादरी लोग जो थे, और पादरी लोगों का सेफ्टी यानी सुरक्षा कौन देता था? फ्रांस देता था। और ये चाहता क्या था, मतलब पादरी लोग चाहते थे कि इटली का एकीकरण हो, लेकिन धार्मिक रूप से हो, सारे के सारे पूरा का पूरा इटली में सिर्फ कैथोलिक धर्म के लोग मानने वाले हों। तो ऐसा तो हो नहीं सकता है कि किसी एक देश में, ठीक है, एक ही धर्म के लोग मानने वाले हों, तो ये भी संभव नहीं था। और इसका प्रोटेक्शन कौन करता था, यानी पोप लोगों का, चारों तरफ से यहाँ पे फ्रांस की सेना थी। जब प्रसा और फ्रांस में लड़ाई हुआ, ठीक है, तो आखिरकार फ्रांस को लड़ने के लिए प्रसा यहाँ से पूरा का पूरा फ्रांस अपना सैनिक बुला लिया प्रसा से लड़ने के लिए, और यहाँ पे गैरीबाल्टी मौजूद थे, ठीक है, और यहाँ पे biktar imenual जो राजा थे वो यहाँ पे थे सार्डिनिया और पीडमाउंट के, इन लोगों को मौका मिल गया। अब यही एक राज्य था जो बीच में बचा हुआ था और डायरेक्ट इस पर अटैक नहीं कर सकते। गैरीबाल्टी तो यहाँ अधिकार करके सोचा था कि हम जा करके और यहाँ पोप लोगों को भी मार के हटा दें, लेकिन इन लोगों को अगर हाथ लगाएगा तो पूरा का पूरा यूरोप, इटली ही नहीं पूरे यूरोप को प्रॉब्लम खड़ा हो सकता था, ठीक है, क्योंकि पूरे यूरोप में लगभग लगभग कैथोलिक धर्म के लोगों को मतलब कैथोलिक धर्म मानते थे, ठीक है। तो इन काउंट कावूर इसको रोक दे कि नहीं गैरीबाल्टी आप यहाँ लड़ाई करने मत जाइए, क्योंकि यहाँ थोड़ा सा टॉर्चर दीजिएगा, ठीक है, पूरा का पूरा यूरोप खलबला जाएगा। और यहाँ पे ऐसे ही जब फ्रांस यहाँ से सेना हटा ली, अब कोई दिक्कत नहीं था। अब फ्रांस भी यहाँ से चला गया था और फ्रांस के जाने के बाद से पोप लोगों को यहाँ पे प्यार से बोला गया कि आप लोग अपना अलग जगह एक चुन लीजिए और आप इटली को एक होने में बाधा मत बनिए। ये लोग मान नहीं रहे थे, फिर भी इन लोगों को ज़बरदस्ती हटा करके इन लोगों को एक अलग सा क्षेत्र दे दिया गया और बाद में पूरा का पूरा इटली एक हो गया। और वो घटना है, याद रखिए, 1870 में इटली का एकीकरण पूरा का पूरा पूर्ण रूप से हो गया। तो लास्ट में जो युद्ध हुआ था, याद रखिए, sedeva Ka yudh हुआ था, जिसमें कि इटली का एकीकरण को संभव बना दिया। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो समझ में आया होगा। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे, जो कि वो भी एक एकीकरण है और साथ ही साथ दोनों एकीकरण हुआ था, लेकिन दोनों एकीकरण साथ में पढ़ाना संभव है नहीं। यहाँ पे अभी आप पढ़े इटली का एकीकरण, इसके बाद से अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे जर्मनी आखिर एक कैसे हुआ था, जर्मनी भी टूटा हुआ था, वो आखिर एक कैसे हुआ। तब तक के लिए जय हिंद।